Hello students, welcome in our online classes. आज हम हिंदी की पाठे पुस्तक पलाश की सेकिंड चेप्टर की एक्सिसाइस करेंगे. इससे पहले हमने चेप्टर रीट किया था and I hope कि आप सब नी वो चेप्टर अच्छी थरह से रीट कर लिया है. तो let's start exercise. Firstly, you all mention date, chapter number two, chapter name, व्रतम गया, गाउं घूमने. शब्डार्थ First, सेर, घूमना, नजरिया, सोच, मैत्री, दोस्ती, गुण, खूबी. प्रशनों के उत्तर First question, व्रतम की मातापीता के वेविसाए के बारे में बताएए. Answer, व्रतम की माता प्रोफेसर थी और पिता डोक्टर थे. Next question, व्रतम की पिताजी उसे गाउं क्यों भूमाने ले गए? Answer, व्रतम की पिताजी उसे दिखाना चाहते थे कि गाउं के लोग कैसी रहते हैं? Next question, गाउं की लोग अपना समय किस पिरकार बिताते हैं? Next question, व्रतम के पिताजी ने व्रतम से क्या सीखा? व्रतम के पिताजी ने व्रतम से सबके प्रति देया भाव रखना, सभी से दोस्ती करना, जीवन में सादगी अपनाना सीखा? मौखिक प्रशन खाने पीने की चीज़े कैसे प्राप्त करते हैं? शहर में लोग खाने पीने की चीज़े बाजार से खरिते हैं. व्रतम के उत्तर ने किसी सोच में डाल दिया? व्रतम के उत्तर ने पिताजी को सोच में डाल दिया. Okay students, be happy, stay healthy, bye bye. स्थाड़े